नमस्कार दोस्तो स्वागत है आपका वाइदिक नौलेच चैनल में आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि धातु का बना हुआ कच्छुआ और क्रिस्टल कच्छुआ घर में कौन सी दिशा में रखना चाहिए और इसके फाइदे क्या हैं वीडियो को पूरा जरू मिलते रहें इंस्टाग्राम पेज को भी फॉलो करें किसे दुश परिनाम से बचने के लिए आपको पता होना चाहिए कि आपके घर में प्रतिक कच्छुए की मूरती एक अलग उद्देश्य की पूरती करती है इसकी जानकारी के साथ साथ उनको किस सामगरी का बना होना च चलिए जानते हैं कि धातू का बना हुआ कच्छुआ किस काम का होता है धातू के कच्छुए को उत्तर या उत्तर पश्चिम दिशा में रखना चाहिए घर में कच्छुए की ऐसी मूरतियां बच्चों के जीवन में सौभाग्य लाती है उनके दिमाग को तेज करती है और ये कागरता को बढ़ाती हैं। चलिए जानते हैं कि क्रिस्टल कच्छुए को किस दिशा में रखना चाहिए और इसके फाइदे क्या हैं। क्रिस्टल या काट से बना हुआ कच्छुए की मूर्ती को दक्षिन पश्चिम या उत्तर पश्चिम दिशाओ में रखा जा सकता है। ऐसी मूर्तियां सोभाग्य, धन एवं सम्रिद्धी को बढ़ावा देती हैं। आपको एक क्रिस्टल कच्छुआ घर या कारेले में पूर्व या उत्तर दिशाओ का सामना करते हुए रखना चाहिए। इससे आपके सोभाग्य में बढ़ोतरी होती है। दोस्तो ये थी जानकारी कि धातु का बना हुआ कच्छुआ और क्रिस्टल कच्छुआ कौन से दिशा में रखें और इससे होने वाले पाइदे के बारे में। वीडियो के जानकारी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, अपने फ्रेंट्स के साथ शेयर करें, कमेंट करें, वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।